अगर आपने भी नई बाइक ले ली है बी एस सिक्स वाली, उसमें फ्यूल इंजेक्टर लगा हुआ है और आपको जो है माइलेज वो नहीं निकाल के दे रही है, तो आज ये वीडियो आपके लिए स्पेशल होने वाली है। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखें। आज आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आप अपनी नई बाइकों का जो है माइलेज कैसे बढ़ा सकते हैं, क्या क्या करें जिससे कि आपकी बाइक का माइलेज जैसे कंपनी का दावा है उस हिसाब से कुछ ऊपर नीचे करके आपको माइलेज आ जाए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रिक्की। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें। तो चलिए बगैर देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात हम करेंगे माइलेज कम देने की, तो वो होती है आपकी बाइक की जो प्रेशर होती है, एयर प्रेशर, वो कितनी होनी चाहिए आपकी टायरों में। अधिकतर लोगों को मैंने देखा है कि वो सही एयर प्रेशर नहीं रखने के कारण से उनका जो है माइलेज नहीं देता। सबसे पहली बात मैं बात कर लूँ, सौ सीसी के अधिकतर बाइकों में जो है आपको आगे की टायर में 25 पीएसआई और पीछे वाले में आपको 29 पीएसआई रखना बहुत ही ज़रूरी है। उतना पर अगर आप रखते हैं तो आपको माइलेज अच्छी ही देगी। अगर आपकी कोई भी बाइक हो और आपको पता नहीं है कि उसमें एयर प्रेशर कितना रखना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आप उसका जो रिप्लाई है बहुत जल्द ही कर दूंगा। आप उस हिसाब से अगर प्रेशर रखते हैं तो आपको बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे ब्रेक आपके लिए अच्छी लगेगी, आपका हैंडलिंग जो है कंट्रोल अच्छा रहेगा बाइक पर, और दूसरी बात आपको तो पता ही है कि माइलेज अच्छी आपको मिलेगी। तो दूसरी बात करने वाले हैं आपसे फ्यूल टैंक के बारे में कि आप जितना कम इसमें फ्यूल डालिएगा उतना कम आपको माइलेज जो है निकाल कर देगा। जितना ज़्यादा आप डालते हैं उतना ज़्यादा आपको इसमें माइलेज देखने को मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं एनी टाइम इसमें फुल टैंक रखता हूँ। रखने का कारण बहुत सारे हैं, जैसे कि आप समझ सकते हैं। तो आप जितनी कम मात्रा में पेट्रोल लेते हैं उतनी जो है आपको कम माइलेज देखने को मिलेगी। तो ऐसा मैंने देखा है कि अगर आप सौ रुपये का पेट्रोल लेते हैं तो आपको सौ रुपये का पेट्रोल ना मिलकर आपको जो है नब्बे रुपये का ही पेट्रोल मिलता है। तो आप जब भी पेट्रोल लें तो सौ रुपये या पचास रुपये का पेट्रोल ना लें, कम से कम तो है दो सौ से लेकर ढाई सौ तक का पेट्रोल, या आप जो ये हाफ टैंक दे रहे हैं, हाफ टैंक कम से कम बाइक में फुल रखें। अगर आप पेट्रोल टैंक पर जाते हैं तो सौ रुपये या पचास रुपये बोलकर आप पेट्रोल ना लें, डायरेक्ट आप बोलें कि आप अपनी जो नोज़ल है डायरेक्ट डालिए और जहाँ तक होगा उस हिसाब से जो है हम पेट्रोल लेंगे। आप जो है एक अमाउंट जो है उसे ना बताएं कि हमें सौ रुपये का या सौ, डेढ़ सौ का या दो सौ का पेट्रोल लेना, ऐसा ना करें। आप जैसा कि वीडियो में आप देख रहे होंगे, मैंने डायरेक्ट जो है फुल एक ही बार में करवा लिया है। भले ही आपको थोड़ा ज़्यादा पैसे देने पड़े, लेकिन आप जो है पेट्रोल पंप जाने से बहुत ज़्यादा बचे। हो सके तो आप महीने में एक से दो बार ही पेट्रोल टैंक जाएं। इस ऐसा करने से होता है क्या कि आपको जो है पेट्रोल ज़्यादा देखने को मिलेगा। इसके बाद बाइक में कम माइलेज देने वाली जो बात है वो आपकी जब अच्छे रास्तों पर चला रहे हैं, उबड़ खाबड़ रास्तों पर चला रहे हैं, आप कैसे रास्तों पर चला रहे हैं, जैसे कि आप जब बाइक चला रहे हैं तो आपको कितना ब्रेक का यूज़ करना पड़ रहा है, कितना up shifting down shifting gear करना पड़ रहा है, उस हिसाब से भी जो है आपकी बाइक में माइलेज कम जाती है। तो आपने भी देखा होगा कि आप जब हाईवे पर बाइक चलाते हैं तो आपको जो है ऑफ रोडिंग के हिसाब से आपको ज़्यादा माइलेज हाईवे पर देखने को मिलता है। हाईवे पर जो है कि आपको ना ब्रेक का ज़रूरत पड़ता है और ना ही गियर आपको अप एंड डाउन करने की कोई भी प्रॉब्लम होती है। इसी कारण से जो है आपको हाईवे पर ज़्यादा माइलेज देखने को ही मिलता है और ऑफ रोड में आपको कम देखने को। तो चलिए अब बात कर लेते हैं आपकी बाइक की ड्राइविंग स्किल्स के बारे में कि कितनी आपकी जो है ड्राइविंग स्किल्स अच्छी है। जितनी ख़राब आपकी ड्राइविंग स्किल्स होगी उतना ही ज़्यादा आपको जो है माइलेज कम देखने को मिलेगा आपकी बाइक से। तो अब बात कर लेते हैं आपकी क्लच से रिलेटेड। क्लच में क्या है कि आप जब भी बाइक चलाएँ तो क्लच को दबाकर कभी भी ना चलाएँ। क्लच का काम ही होता है सिर्फ आपकी बाइक की ट्रांसमिशन जो गियर होता है उसे अप एंड डाउन करना ही होता है। तो आप जब भी गियर को चेंज करा रहे हैं तो ये से लेकर तुरंत ही इसे छोड़ दें। इतना फास्ट आपको जो है आपकी बाइक का गियर शिफ्ट करना होगा। उतना शिफ्ट अच्छी तरह से करते हैं तो आपकी गियर बॉक्स कभी भी खुलेगी नहीं। जैसा कि आपको पता ही होगा कि मैंने पंद्रह सोलह सालों से पैशन प्लस चला रहा हूँ, उसका गियर बॉक्स आज तक मुझे खुलवाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि उसका जो क्लच है मैं इसी तरह से यूज़ करता था, इसलिए अभी तक जो है उसी क्लच की रिलेटेड प्रॉब्लम आज तक हमें नहीं आई है। तो दूसरी बात कर लेते हैं आपकी क्लच से रिलेटेड हाफ क्लच की। तो हाफ क्लच का यूज़ मेरे हिसाब से तो कहीं भी मैंने देखा नहीं है और अधिकतर बाइकर जो होंगे जो अच्छी तरह से बाइक जो चलाते हैं वो आपको बताएंगे कि हाफ क्लच का जो इस्तेमाल है मेरे हिसाब से तो होना ही नहीं चाहिए। हाफ क्लच का मतलब होता है कि आप हाई गियर पर हैं, इसलिए आपको जो है क्लच का भी फंक्शन उसमें लेना पड़ रहा, इसी कारण से हाफ क्लच का इस्तेमाल होता है। अगर आप उस टाइम आप हाई गियर से लेकर लो गियर पर आप चलाते हैं तो आपको जो है क्लच की यूज़ ही आपको जो है हाफ क्लच की नहीं। बस एक तरह से मुझे पता है कि हाफ क्लच का यूज़ आप जब पहाड़ी रास्तों पर जब डायरेक्ट ऊपर जहाँ पर चढ़ना होगा उस जगह आपको जो है हाफ क्लच की ज़रूरत पड़ सकती है। चढ़ाने वक्त या नीचे लाने वक्त हो सकता है कि आप जब ऊपर जा रहे हो तो आप जो गियर पर हो वो गियर आप डायरेक्ट कम ना करके या ज़्यादा बढ़ा आप नहीं सकते, उस टाइम पर जो है आपको हाफ क्लच की ज़रूरत पड़ सकती है। तो हाफ क्लच का आप यूज़ करने से बचें। और इस तरह का फंक्शन आप जैसे कि इस पर तो ऐसा हाथ रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको ऐसा हाथ रखने से, लेकिन आप जो हल्का सा भी ऐसा प्रेस अगर आप रखते हैं तो उससे क्या होता है आपकी बाइक की जो ट्रांसमिशन है वो इंगेज हो जाती है आपके इंजन के साथ। और इंजन के साथ जब आपको पता ही होगा कि आपकी जो व्हील पीछे वाली व्हील में जो पावर जाती है वो आपकी बाइक के इंजन से लेकर जा डायरेक्ट जाती है गियर बॉक्स में, और गियर बॉक्स से जो है चैन से होते हुए आपके पीछे वाले चक्के में वहाँ तक पावर जाती है। तो आप जब इससे आप हल्का सा भी प्रेस रखते हैं तो उससे क्या होता है कि आपकी जो क्लच है वो फंक्शन में आ जाती है। और तो जब आपकी इंजन से आपकी ट्रांसमिशन में जो आपका पावर आता है वो कुछ हद तक जो है आपकी ट्रांसमिशन में ही इंगेज रह जाता है, क्योंकि आप जब हल्का सा भी प्रेस क्लच को करते हैं तो वो उससे क्या होता है कि आपका आपका इंजन से जो पावर आ रही है वो कुछ हद तक, जैसे कि आप 100% जो है इंजन से पावर निकल रहा है तो वो आपका 80 परसेंट ही आपके पीछे वाले चक्के तक पहुंचता है, 20 परसेंट आपकी बाइक का जो ट्रांसमिशन है उसमें ही रह जाता है, जिससे कि आपकी क्लच बहुत ही जल्द ख़राब हो सकती है। तो आप कभी भी जो है ये हाफ क्लच का इस्तेमाल नहीं करें तो बेटर होगा। तो हो सके तो जितना ज़्यादा कम आप अपनी क्लच का यूज़ करिएगा उतना ही ज़्यादा आपकी बाइक की परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी और आपको जो है माइलेज अच्छा देखने को मिलेगा। अगर आपको अपनी बाइक का फ्यूल इंजेक्टर और इंजन को अच्छी तरह से चलाना है, उसे बचाना है, लंबे टाइम तक उसे आपको चलाना है, तो आप दो मिनट ज़रूर ये काम करें। सबसे पहला जो है आप अपनी बाइक का इग्निशन ऑन करने के थर्टी सेकेंड तक अच्छी तरह से उसे ऑन रहने दें, जब तक कि आपका फ्यूल इंजेक्टर का जो पंप होता है वो पूरी तरह से आपकी फ्यूल टैंक से लेकर आपके इंजन तक अच्छी तरह से वो पहुंचा दे। उसके बाद आपको बाइक स्टार्ट करनी है। स्टार्ट करने का सही तरीका जो है क्या है कि आप सिर्फ इसे सेल्फ एक बार दाबें और आपकी बाइक स्टार्ट हो जानी चाहिए। अगर नहीं होती है तो आपकी बाइक में कहीं ना कहीं बैटरी से रिलेटेड आपकी बाइक में प्रॉब्लम हो रही है। तो इसे आपको बाइक स्टार्ट करने के एक मिनट तक बाइक को आइडियल पोजीशन पर छोड़ देना, जैसे कि मैं यहाँ पर छोड़ रहा हूँ। पूरी तरह से आपको एक मिनट तक बाइक को स्टार्ट रहने देना है। उससे क्या होगा कि आपकी बाइक में जो भी इंजन ऑयल होगा वो अच्छी तरह से आपके टोटल इंजन में अच्छी तरह से मिल जाएगा, जिससे कि उसका जो फंक्शन होगा, मूविंग फंक्शन, वो अच्छी तरह से मूव करना शुरू कर देगी। तो एक मिनट तक आप ज़रूर जो है इसे फॉलो करें। उसके बाद आप जब बाइक चलाएं, बाइक जो बढ़ाएं तो डायरेक्ट आप हाई गियर पर नहीं जाएं। अब जब भी बाइक चलाएं तो कम से कम एक किलोमीटर तक जो है आपको दो से तीन गियर पर ही रहना है, चार गियर पर नहीं जाना है। दो से तीन गियर पर ही आप अपनी बाइक को चलाएं और उसका स्पीड जो होगा 25 से लेकर 25 के बीच में ही होना चाहिए। हो सकता है कि आप 30 तक भी जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हाँ डायरेक्ट ही आप 60, 70, 80 पर एक ही बार में बाइक को स्टार्ट किया और निकल गए, ऐसा करना गलत है। ऐसा करने से आपकी बाइक के इंजन पर बहुत ही ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलेगा, तो ऐसा आप नहीं करें तो बेटर होगा। और मैंने बहुत सारे लोगों से ये भी सुना है कि जो नई बाइक है उसमें आप ट्विन करवा लीजिए, ऐसा बिल्कुल ही ना करें नई बाइकों में, क्योंकि उसमें जो है आपका ECU लगा होता है, इंजन कंट्रोल यूनिट, जो कि ऑटोमेटिक ही आपके बाइक की आरपीएम को कम या ज़्यादा करता है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा आरपीएम वाली वीडियो को कैसे उसको जो है कंट्रोल किया जाता है, तो आप जो है आई बटन में जाकर देख सकते हैं, आपको बिल्कुल ही आरपीएम के बारे में पूरी जानकारी मिल जाए। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको कार या बाइक से रिलेटेड किसी तरह का प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। आपका जो भी कमेंट होगा उसका रिप्लाई हम बहुत जल्द ही करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सीट बेल्ट लगाएं, हेलमेट पहनें और सुरक्षित ड्राइव करें। Thank you very much.